पिछले अध्याय के अंतर्गत हमने राजनीतिक आधुनिकीकरण की विशेषताओं के बारे में चर्चा करी थी। आज हम देखेंगे राजनीतिक आधुनिकीकरण को प्रभावित करने वाले तत्व। राजनीतिक आधुनिकीकरण के लक्षणों की भांति राजनीतिक आधुनिकीकरण को प्रभावित करने वाले तत्वों की कोई सुनिश्चित सूची तैयार करना संभव नहीं है। इसका कारण यह है कि परिवर्तीय राजनीतिक आधुनिकीकरण को प्रभावित करते हैं वही आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, ऐतिहासिक आदि पहलुओं को भी प्रभावित करते हैं। तो कुछ प्रमुख जो तत्व हैं वो निम्न प्रकार हैं। पहला है परंपरागतता, ट्रेडिशनलिज्म। हंटिंगटन का कहना है कि राजनीतिक आधुनिकीकरण परंपरागतता से मुक्ति है। इसका अर्थ है कि एक राजनीतिक व्यवस्था की संरचनाएं जितनी मात्रा में परंपरा से मुक्त होंगी उतनी मात्रा में वह राजनीतिक व्यवस्था राजनीतिक आधुनिकीकरण के निकट होगी। दूसरी ओर राजनीतिक व्यवस्था की संरचनाएं जितनी मात्रा में परंपरा में जकड़ी हुई होंगी, जैसा कि नेपाल और भूटान में, उतनी मात्रा में वह राजनीतिक आधुनिकीकरण में बाधक होंगी। दूसरा है संस्कृति। संस्कृति अथवा राजनीतिक संस्कृति स्वयं में एक जबरदस्त शक्ति होती है। राजनीतिक आधुनिकीकरण उसके प्रभाव से अछूता नहीं रह सकता है। यदि समाज की संस्कृति किसी परिवर्तन को स्वीकार नहीं करती तो वह राजनीतिक आधुनिकीकरण में बाधक बन जाती है। उदाहरणतः स्वतंत्रता के बाद राजनीतिक नेतृत्व के लिए भारत में संविधान द्वारा आधुनिक राजनीतिक संस्थाओं को स्थापित करना सरल था, क्योंकि नेतृत्व के प्रति भारतीय जनसाधारण की निष्ठा अटूट थी। परंतु जब उसी नेतृत्व ने हिंदू कोड बिल के माध्यम से हिंदू समाज में परिवर्तन करने की कोशिश की तो भारतीय संस्कृति आड़े आ गई और नेतृत्व को उसे वापस लेना पड़ा। तीसरा है समय विशेष। समय की प्रकृति दुधारी होती है, विशेषकर सामाजिक परिवर्तनों में उसका विशेष महत्व होता है। वह सहायक और बाधक दोनों हो सकता है। यदि परिवर्तन को इतिहास की धारा के विपरीत लाने का प्रयास किया जाता है तो प्राय विफलता हाथ लगती है और परिवर्तन धराशायी हो जाते हैं। दूसरी ओर यदि परिवर्तन को इतिहास की धारा के प्रवाह के अनुकूल लाने का प्रयास किया जाता है तो परिवर्तन लाना न सरल होता है बल्कि वे स्वतः ही होने लगते हैं। चौथा है राजनीतिक नेतृत्व की प्रकृति और रुचि। राजनीतिक आधुनिकीकरण में राजनीतिक नेतृत्व की प्रकृति और रुचि सहायक और बाधक दोनों हो सकती है। यदि राजनीतिक नेतृत्व की रुचि आधुनिकीकरण में है तो वह बल प्रयोग द्वारा उसे आरोपित कर देगा और उसमें सफल भी हो सकता है। अनेक विकासशील देशों में राजनीतिक नेतृत्व की रुचि के कारण ही आधुनिक राजनीतिक व्यवस्थाओं को स्थापित किया गया है। उदाहरणतः भारत में श्रीमती इंदिरा गांधी तथा राजीव गांधी ने, पाकिस्तान में मोहम्मद अयूब खां, बांग्लादेश में शेख मुजीबुर रहमान, बर्मा म्यांमार में जनरल ने विन ने और चीन में माओ त्से तुंग ने आधुनिकीकरण के प्रयास किए। दूसरी ओर यदि राजनीतिक नेतृत्व की रुचि आधुनिकीकरण में नहीं होती तो ऐसा प्राय तानाशाही सर्वाधिकार वाली राजनीतिक व्यवस्थाओं में होता है। तो आर्थिक नीति के नाम पर अथवा गरीबी हटाओ जैसे मनोवैज्ञानिक नारों का सहारा लेकर राजनीतिक आधुनिकीकरण के सभी प्रयासों को बलपूर्वक दबा दिया जाता है।
पांचवा है राजनीतिक व्यवस्था की प्रकृति। राजनीतिक आधुनिकीकरण में राजनीतिक व्यवस्था की निर्णायक भूमिका होती है। वह राजनीतिक आधुनिकीकरण में शिथिलता और तीव्रता कुछ भी ला सकती है। उदाहरणतः यदि राजनीतिक व्यवस्था की प्रकृति लोकतांत्रिक और उत्तरदायीपूर्ण है और उसमें सरकार और समाज के बीच निरंतर अंतःक्रिया होती रहती है तो राजनीतिक आधुनिकीकरण न केवल सरल होगा बल्कि उसे प्रोत्साहन भी मिलेगा। आइए अब हम देखते हैं राजनीतिक आधुनिकीकरण के प्रतिमान या उसके मॉडल कैसे कैसे। राजनीतिक आधुनिकीकरण के मॉडल प्रतिमान का अभिप्राय इस बात से है कि क्या राजनीतिक व्यवस्थाओं में राजनीतिक दृष्टि से आधुनिकीकरण का कोई ऐसा मॉडल है जो सभी राजनीतिक व्यवस्थाओं में एक जैसा या एक समान रूप से लागू किया जा सकता है। राजनीतिक आधुनिकीकरण के सर्वव्यापी व अनुक्रम मॉडल न होने के कारण यह है कि यह अत्यधिक जटिल प्रक्रिया है। सभी राजनीतिक व्यवस्थाओं को प्रभावित करने वाले तत्व या नियामक एक जैसे नहीं हैं और उनका अनुक्रमण एक जैसा नहीं होता है। उदाहरणतः किन्हीं राजनीतिक व्यवस्थाओं में यदि सहभागिता पहले आ सकती है तो कहीं सत्ता की बुद्धि संगतता पहले आकर तथा बाद में सहभागिता को प्रोत्साहित कर सकती है। कहीं पहले केंद्रीकृत नियंत्रण की स्थापना हो सकती है और बाद में संरचनात्मक विभेदीकरण भी आ सकता है। राजनीतिक आधुनिकीकरण के सर्वव्यापी व अनुक्रमण मॉडल में आने वाली उपयुक्त घटनाओं के बावजूद एडवर्ड शिल्स ने अपने लेख Political मॉडर्नाइजेशन में पाँच मॉडलों का वर्णन किया है जो निम्न प्रकार से। पहला है राजनीतिक लोकतंत्र। शिल्स इसे राजनीतिक व्यवस्था का श्रेष्ठतम रूप मानते हैं। उनके अनुसार यह प्रतिनिधिपूर्ण संस्थाओं और सार्वजनिक स्वतंत्रताओं के बीच असैनिक शासन है। ब्रिटेन और अमेरिका इसके उदाहरण हैं और इसकी प्रमुख विशेषताएँ निम्न प्रकार हैं। जैसे इसमें व्यवस्थापिका राजनीतिक व्यवस्था की केंद्र बिंदु होती है। इसमें व्यवस्थापिका का गठन वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है और व्यवस्थापिका अपनी पहल पर अथवा संप्रभु मतदाताओं की पहल पर अथवा सदन की समितियों की पहल पर कानून का निर्माण करती है। दूसरा, इसमें राजनीतिक दल राजनीतिक व्यवस्था के अभिन्न अंग होते हैं। तीसरा, इसमें देश के मूल कानून के अधीन सत्ता का उपयोग अपेक्षाकृत कम और निश्चित काल तक ही किया जा सकता है और इसमें सत्ता के दुरुपयोग पर प्रभावी नियंत्रण लगाने की भी व्यवस्था होती है। इसमें न्यायपालिका को स्वतंत्र और निष्पक्ष बनाए रखा जाता है। इसमें लोग लोकतांत्रिक आत्म नियंत्रण का प्रयोग करते हैं और सरकार को सुधारने अथवा बदलने के लिए संवैधानिक साधनों का भी प्रयोग करते हैं।
दूसरा है संरक्षक लोकतंत्र। यह दूसरे नंबर की श्रेष्ठ राजनीतिक व्यवस्था है। यह ऐसी राजनीतिक व्यवस्था है जो लोकतंत्र के मानकों और मूल्यों का अनुपालन करने के लिए वचनबद्ध है। इस तरह यह उन देशों के तरीकों का अनुसरण करने का प्रयास करती हैं जहां राजनीतिक लोकतंत्र है, जैसा कि डेविस और लेविस ने अपनी रचना मॉडल्स ऑफ Political सिस्टम में बताया कि वचनबद्ध लोकतंत्रियों को ऐसी परिस्थितियों के प्रति व्यवहारिक जवाब है जो प्रभावकारी ढंग से लोकतांत्रिक संस्थाओं को चलाने में सक्षम नहीं है। इसमें कार्यपालिका शक्ति का वास्तविक केंद्र होती है और वह व्यवस्थापिका की तुलना में अधिक शक्तिशाली होती है। केंद्र में इसकी सत्ता को एक शक्तिशाली व्यक्तित्व अथवा समूह द्वारा बनाए रखा जाता है और वह पार्टी और सरकार पर नियंत्रण रखती है। इसमें व्यवस्थापिका कार्यपालिका के दृढ़ नियंत्रण व पर्यवेक्षण में कार्य करती है। इसमें विधि के शासन और नागरिक स्वतंत्रताओं को हर कीमत पर बनाए रखा जाता है। तीसरा है आधुनिकीकरण या आधुनिकीकरणशील अल्पतंत्र। इसमें राजनीतिक व्यवस्था परंपरागत अल्पमत से या अल्पतंत्र से अधिक परंतु राजनीतिक लोकतंत्र से कम होती है, यानी कि एक बीच की व्यवस्था है। इसमें राजनीतिक व्यवस्था की बागडोर या तो असैनिकों के हाथ में होती है जो सशस्त्र सेनाओं पर नियंत्रण रखते हैं, अथवा उच्चतर सैनिक अधिकारियों में हो सकती है जो असैनिक व्यक्तियों का सहयोग प्राप्त करने के इच्छुक होते हैं। विशेषताएं, इसमें संसद एक दिखावटी या संस्था मात्र होती है और उसका कार्य प्रशासकों के निर्णयों का अनुसमर्थन करना होता है। इसमें सार्थक विधायी सत्ता से वंचित रखा जाता है। इसमें विपक्ष को गैरकानूनी घोषित कर दिया जाता है। इसमें स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव नहीं कराए जाते हैं। इसमें नौकरशाही की स्थिति अत्यधिक मजबूत हो जाती है क्योंकि प्रशासक उसके समर्थन पर निर्भर करते हैं और उसे नियंत्रित करने के लिए कोई लोकतांत्रिक माध्यम नहीं होता है। चौथा इसके अंतर्गत टोटलिटेरियन ओलार्गी या सर्वाधिकारवादी अल्पतंत्र। इसमें इटली में फांसीवादी और जर्मनी में नाजीवादी जैसी सर्वशक्तिशाली दक्षिणपंथी सरकार सत्ता में होती है अथवा पूर्ण सोवियत संघ और साम्यवादी चीन की भांति वामपंथी सरकार सत्ता में होती है। विशेषताएं, इसमें सत्ता का केंद्रीकरण वर्ग, जाति अथवा अन्य विशेषता पर आधारित सत्तारूढ़ गुट के हाथ में होता है। इसमें एक अत्यधिक अनुशासनबद्ध और सुसंगठित संभ्रांत वर्ग, एलिट वर्ग होता है, जिसके सदस्य पार्टी संस्था के माध्यम से विचारधारा की दृष्टि से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। तीसरा, इसमें विधि के शासन, स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका और कानूनी तौर पर संगठित विपक्ष का कोई स्थान नहीं होता है। इसमें सरकारी विचारधारा का समर्थन करने के लिए एक बौद्धिक वर्ग या बुद्धिजीवी वर्ग का निर्माण किया जाता है, जो देश में सतही और सर्वसम्मति आम सहमति का वातावरण तैयार करता है।
पांचवा इसमें परंपरागत अल्पतंत्र या ट्रेडिशनल ओलिगार्की। इसमें राजनीतिक व्यवस्था परंपरागत धार्मिक विश्वासों से संबंध एवं शक्तिशाली वंशानुगत संविधान पर आधारित होती है। इसमें शासक रक्त संबंधों से अथवा उस पर आधारित अनेक के मेल मिलाप से उभर कर सामने आते हैं। इसमें शासक के सलाहकार और आसन विश्वास पात्र महल शासक के अनुचर होते हैं। विशेषताएं, इसमें राजनीतिक सत्ता का उपयोग शासक और उसके द्वारा चुने गए परामर्शदाताओं के द्वारा किया जाता है। इसमें प्रचारात्मक उद्देश्यों के लिए भी व्यवस्थापिका का कोई स्थान नहीं होता। इसमें राज्य की गतिविधियों का क्षेत्र अत्यधिक सीमित होता है, अतः इसमें कुशल नौकरशाही की आवश्यकता महसूस नहीं की जाती है। इसमें शासक अपने शासन को बनाए रखने के लिए एक छोटी और कुशल सशस्त्र सेना और पुलिस की व्यवस्था करता है। इसमें विपक्ष विद्यमान नहीं होता है और इसमें सामंतवादी व्यवस्था होती है। आइए अब हम देखते हैं राजनीतिक आधुनिकीकरण और राजनीतिक विकास। समानताएं। राजनीतिक विकास और राजनीतिक आधुनिकीकरण दोनों आधुनिक अवधारणाएं हैं। दोनों का संबंध विकास की प्रक्रिया से है। दोनों के लक्षणों में मौलिक अंतर नहीं है। दोनों गतिशील अवधारणाएं हैं। दोनों का तुलनात्मक राजनीतिक विश्लेषणों में प्रयोग उपयोगी निष्कर्ष तक पहुंचने में सहायक सिद्ध हुआ है। दोनों का प्रयोग नवोदित या तीसरी दुनिया के राष्ट्रों के तुलनात्मक अध्ययन से लिया जाता है। दोनों अवधारणाओं में समानताओं के कारण कुछ विद्वान राजनीतिक विकास, आधुनिकीकरण और राजनीतिक आधुनिकीकरण को समानांतर समझते हैं। अब देखते हैं असमानताएं या अंतर। राजनीतिक विकास और राजनीतिक आधुनिकीकरण में समानताओं के बावजूद हंटिंगटन, जागवाराइब, आर्जनस्टार्ड, लुइसन पाई आदि राजनीतिक विकास और राजनीतिक आधुनिकीकरण में अंतर करते हैं। हंटिंगटन तो राजनीतिक विकास को राजनीतिक आधुनिकीकरण से अलग करने का श्रेय प्राप्त है। वह राजनीतिक विकास को राजनीतिक आधुनिकीकरण के समान विकास प्रक्रिया नहीं मानता। उसका मानना है कि राजनीतिक विकास राजनीतिक संगठनों और प्रक्रियाओं का संस्थाकरण है। उसका यह भी कहना है कि अच्छी तरह संस्थागत राजनीतिक व्यवस्था में अधिक अनुकूलता, जटिलता, स्वायत्तता और क्रमिकता आ जाती है। दूसरी ओर कुछ विद्वान ऐसे भी हैं जो ये मानते हैं कि राजनीतिक विकास को एक स्थैतिक और सीमित अवधारणा हो सकती है। उनका कहना है कि राजनीतिक विकास का संबंध मुख्य संरचनाओं के संस्थाकरण से है, जबकि राजनीतिक आधुनिकीकरण का संबंध सांस्कृतिक परिवर्तनों से है। इस दृष्टिकोण से राजनीतिक विकास का संबंध औपचारिकता औपचारिकताओं से अधिक है, जबकि राजनीतिक आधुनिकीकरण का संबंध वास्तविकताओं से अधिक है। Thank you.